अभी हाल ही में आप लोगों ने एक रिपोर्ट के बारे में सुना होगा जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता पर रिपोर्ट 2021 के नाम से। और आपको बता दूं कि अमेरिकी जो विदेश विभाग है ना, इसके द्वारा इस रिपोर्ट को निकाला जाता है। और इस रिपोर्ट में आप देखिए कि भारत ने आपत्ति दर्ज की है इस रिपोर्ट को लेकर, क्योंकि भारत में जो आप देखिए कि धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर निचली स्थिति बताई गई। यानी कि इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर प्रश्न चिन्ह खड़ा किया है। और आप सभी जानते हैं कि हमारे संविधान के भाग 3 में आपको मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, उसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार भी आपका शामिल है। तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे आगे चल के। लेकिन आप सभी जानते हैं कि कुछ तो कमियां रही होंगी और इसलिए आप देखें कि इस रिपोर्ट में हमारा नाम आ रहा है, हमारे देश की स्थिति को बुरी बताई जा रही है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब भारत के पक्ष में या आप देखिए कि हमारे देश के पक्ष में कोई रिपोर्ट आती है तो हमारे यहाँ की जो भी सरकार रहती है, सत्ता रहती है, वो उसकी काफ़ी आप देखिए सराहना बटोरती है और उसकी तारीफ करती रहती है। और जैसे ही आपने देखा होगा कि उसके पक्ष में कोई रिपोर्ट नहीं आती है तो आप देखते होंगे कि वो तुरंत नकार देती है कि हमारे खिलाफ साजिश है। अभी डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट आई हुई थी कोरोना के, जो कोरोना से मौत हुई है उन आंकड़ों को लेकर, तब भी आपने देखा है कि हमारी भारत सरकार ने या हमारी सरकार ने उसे नकार दिया था। लेकिन इस बात को आप सभी भी जानते हैं कि कोरोना महामारी से जितने आंकड़े बताए गए मौतों के, उससे कई गुना मौत हुई है हमारे देश में, ये सभी को पता है। एक बार आप लोग map में भारत को देख लीजिए, अमेरिका को देख लीजिए, उसके बाद हम लोग इस रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं। और इस तरह की रिपोर्ट से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और आप लोग जब भी, अगर आप लोग UPSC और स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए मुख्य परीक्षा में भी यहाँ से पॉइंट मिल सकते हैं और आपको निबंध में भी काफ़ी अच्छे पॉइंट मिल जाएंगे। और इस तरह के टॉपिक पर आप देखेंगे कि निबंध पूछा जाता है, इसमें कोई दोहरा नहीं है। तो देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, आप देख रहे हैं, और इसमें आप देखेंगे एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है। नई दिल्ली आप देखते हैं कि हमारी राजधानी है। और आप देखेंगे श्रीलंका हमारा पड़ोसी हो गया, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये हमारे सभी पड़ोसी हैं, समझ रहे हैं। और यहाँ से आप लोग जाएंगे, कहाँ जाएंगे तो आप लोगों को इस तरफ देखने को मिलेगा यूएसए, जिसे आप लोग संयुक्त राज्य भी कहते हैं और जिसे आप लोग अमेरिका कह देते हैं। क्या कह देते हैं? अमेरिका कह देते हैं। और आपको बता दूं कि जो आप लोग देखेंगे, क्या देखेंगे कि इसकी राजधानी वॉशिंगटन डीसी है। क्या है? वॉशिंगटन डीसी है। तो इसके बारे में आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। यूएसए की बात की जा रही है। इसी के आपका जो विदेशी विभाग है ना अमेरिका का, उसी के द्वारा ये रिपोर्ट निकाल दी जाती है। क्या की जाती है? निकाली जाती है। देखिए ये आपकी वॉशिंगटन राजधानी है अमेरिका की, और न्यूयॉर्क शहर आप देखते हैं कई संगठनों के यहाँ मुख्यालय आपको देखने को मिल जाते हैं, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। और यहाँ से आप लोग जाएंगे तो यहाँ आपको इंडिया, हमारा प्यारा भारत देखने को मिल जाएगा। क्या देखने को मिल जाएगा? भारत देखने को मिल जाएगा। और इस रिपोर्ट को पढ़ने के बाद मुझे लगता है कुछ बातों पर तो आप भी सहमत होंगे। कौन सी वो बातें होंगी? हाल ही में अमेरिकी विदेश विभाग द्वारा अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता पर 2021 रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट में यह दस्तावेज अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग द्वारा जारी आईआरएफ रिपोर्ट से अलग है। और यूएस अब यानी कि अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग एक स्वतंत्र और द्विदलीय संघीय सरकारी इकाई है, जबकि आप देखें आईआरएफ अमेरिकी विदेश विभाग का हिस्सा है। पूर्व की रिपोर्ट एक वैधानिक स्थान रखती है। अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता पर अमेरिकी कार्यालय की बात करें तो उन्नीस सौ अंठानवे में तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ अंठानवे को हस्ताक्षरित किया था। और इस अधिनियम ने अमेरिकी सरकार के विदेश विभाग के तहत एक राजदूत एट लार्ज की अध्यक्षता में अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता का कार्यालय का निर्माण किया और अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग की स्थापना की है। तो इस आयोग के बारे में भी याद रखिएगा, इससे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। इस, इस रिपोर्ट के उद्देश्य की अगर हम लोग बात करें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आप लोग भी कोई काम करते हैं तो कोई उद्देश्य ही रहता है ना। US office, office of international religious freedom विश्व स्तर पर धार्मिक रूप से प्रेरित दुर्व्यवहार, उत्पीड़न और भेदभाव पर नजर रखता है और इसके अतिरिक्त यह उल्लेखित चिंताओं को दूर करने के लिए नीतियों और कार्यक्रमों की सिफारिश, विकास और कार्यान्वयन करता है। आईआरएफ, आईआरएफ यह भी उल्लेखित किया गया किया गया है कि यह धर्म और विवेक की स्वतंत्रता को लागू करने के लिए वैश्विक स्तर पर उभरते लोकतंत्रों की सहायता करता है। इसके अलावा उन शासनों की व्याख्या की पहचान करें और उनकी निंदा करें जो धर्म के आधार पर उत्पीड़न करते हैं और धार्मिक स्वतंत्रता को बढ़ावा देने में विश्व स्तर पर गैर सरकारी संगठनों की सहायता करते हैं। आप सभी जानते हैं कि हम लोग सबसे बड़ा लोकतंत्र होने का दम भरते रहते हैं, लेकिन लोकतंत्र का जो सूचकांक आता है उसमें भी हमारी स्थिति कितनी बुरी है आप सभी जानते हैं। और एक बात और बता देता हूं आप लोगों को, हाँ, बाकी अगर अपने पड़ोसियों से तुलना करें हम लोग तो उनसे स्थिति हमारे यहाँ अच्छी है। यहाँ आप देखिए, आपके आप बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, और आप देखिए चाइना चले जाइए, आप लोग पड़ोसी पाकिस्तान में चले जाइए, आप मुँह नहीं खोल पाएंगे, वहाँ कुछ बोल नहीं पाएंगे, उसके खिलाफ कुछ गलत हो रहा है तो चुपचाप बैठे रहेंगे।
अगर भारत की स्थिति की अगर हम लोग बात करें, किसकी, भारत की, तो आप देखेंगे कि भारत में लोगों, भारत में लोगों धार्मिक असहिष्णुता के कारण और पूजा स्थलों पर हमलों में वृद्धि देखी गई। ये कुछ समय पहले से आप लोग देख भी रहे होंगे कि देखिए हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद, आप देख रहे हैं इस तरह के मुद्दे सामने उठ रहे हैं। और इन मुद्दों पर आपको बता दूं कि दुनिया भर की नजरें रहती हैं, वो देखते रहते हैं ये सब। धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय के सदस्यों पर ये हमले वर्ष भर होते रहे हैं और जिनमें हत्याएं, उनको डराना धमकाना शामिल है। और इनमें गौ हत्या, गौमांस के व्यापार के आरोप के आधार पर गैर हिंदुओं के खिलाफ हमले की घटनाएं भी शामिल हैं थी। इन इस रिपोर्ट में इस बात का कहने का मतलब समझ रहे हैं आप लोग? कई बार आपने सुना होगा कि कहा जा रहा है कि गौ गौ गऊ यानी कि गाय का मांस ले जा रहे थे, उसकी हत्या कर दी। कई बार आप देखते हैं कि दलितों की हत्या कर दी इस मामले को लेकर, तो उसी को आप देखें कि इस रिपोर्ट में भी शामिल कर लिया गया। तो इतनी आप देख रहे हैं कि पैनी निगाहें रखते हैं हमारी, हमारे देश पर बाकी देश दुनिया, समझ सकते हैं आप लोग। और आपको एक उदाहरण दे दूं, आप लोगों को एक हकीकत घटना बता दूं। आप सभी जानते हैं कि देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे नब्बे के आसपास अगर आप जाएं तो राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद को लेकर विवाद चरम पर था। और आप देखिए हमारे देश में अशांति फैली हुई थी, दंगे हो रहे थे, लोग मारे जा रहे थे। उन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे आया हुआ था और इस एक्ट में साफ कह दिया गया था कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जो कुछ हुआ है वो हिंदुओं को भी भूलना होगा, मुस्लिमों को, मुस्लिमों को भी भूलना होगा और आप देखिए बाकी धर्म के लोगों को भी भूलना होगा। किसी के मंदिर तोड़े गए, मस्जिदें तोड़ी गई, कोई और धार्मिक स्थल तोड़ा गया, उसके पहले हमारे हाथ में कुछ नहीं था। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम आज़ाद हुए, उससे 15 अगस्त की डेट को तय कर दिया गया कि जहां मंदिर है वहां हमेशा मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद है वहां हमेशा मस्जिद रहेगी, या कोई और धार्मिक स्थल है तो वहां हमेशा वही धार्मिक स्थल रहेगा, कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। बस इस कानून से बाहर आपका राम जन्मभूमि बाबरी, बाबरी मस्जिद विवाद को बाहर रखा गया था। उसके बाद आपने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने उस पर निर्णय दिया, अब भव्य राम मंदिर बनाया जा रहा है वहां और उसका समाधान हो गया। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि कई विद्वान, कई इतिहासकार कहते हैं कि 3000 से ज़्यादा मंदिरों को तोड़कर मस्जिदें बनाई गई हैं। और आप देखिए कि कई, जैसे आप देखिए ज्ञानवापी मस्जिद की बात कर लीजिए, फिर चाहे आप लोग मथुरा चले जाइए, ताजमहल चले जाइए आप लोग आगरा, या फिर आप देख कुतुब मीनार की बात कर लीजिए, इस तरह की तमाम स्थलों को लेकर भी अब फिर से आपका इस तरह के विवाद खड़े हो गए हैं। और कई लोगों ने तो आप देखिए जो एक्ट आया हुआ था ना, तो इसी को चुनौती दे दी है, तो ये अशांति फिर से फैलने लगी है। और आप लोगों को साफ बता दूं, जितना ये धार्मिक और सामाजिक मुद्दा नहीं है, उससे कहीं अधिक ये राजनीतिक मुद्दा रहता है और इसका राजनीति में फायदा होता है। इसीलिए आप देखते हैं कि नेता इस मुद्दों को बड़ा चढ़ाकर हवा देते हैं।
धर्मांतरण विरोधी कानून, इसके इसके भारत खंड में देश में धर्मांतरण विरोधी कानूनों पर भी प्रकाश डाला गया है। यह देखते हुए कि 28 राज्यों में ये कानून है और उनके तहत गिरफ्तारी की गई है। और यह भी बताया गया है कि कई राज्य सरकार ने धर्मांतरण विरोधी कानूनों को पेश करने की योजना की घोषणा की हुई है, यानी कि धर्मांतरण एक धर्म से दूसरे धर्म में जाने की, तो उसकी भी बात हो रही है, आप लोग देख रहे हैं। पुलिस द्वारा गिरफ्तारियां, पुलिस ने गैर हिंदुओं को मीडिया या सोशल मीडिया पर टिप्पणी करने के लिए गिरफ्तार किया है, जिन्हें हिंदू धर्म या हिंदुओं के लिए अपमानजनक माना गया है। संदिग्ध आतंकी, जम्मू कश्मीर में बिहार के हिंदू प्रवासी श्रमिकों श्रमिकों सहित नागरिकों और प्रवासियों को निशाना बनाकर उनकी हत्या करने वाले हमले भी हुए हैं। रिपोर्ट के अनुसार इसमें हिंदू और सिख समुदाय में व्यापक भय पैदा कर दिया है और जिससे कई क्षेत्र में प्रवासियों का पलायन हुआ है। और इस तरह की आप देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में घटनाएं घट रही हैं। लिंचिंग, वर्ष 2021 में त्रिपुरा, राजस्थान, जम्मू कश्मीर में मुस्लिमों की लिंचिंग की घटनाओं का भी जिक्र किया गया है। और इस तरह की आप लोगों ने कई घटनाओं को पहले भी सुना होगा कि भीड़ के द्वारा ये किसी व्यक्ति को मार दिया गया, वो गाय ले जा रहा था, अब देखिए वो पालने के लिए जा ले जा रहा था, काटने के लिए ले जा रहा था, ये नहीं तय किया गया, पहले ही उन्हें मार दिया गया भीड़ के द्वारा। तो इस तरह की कई एस टी एस सी के साथ आप लोगों ने घटनाएं सुनी होगी कई राज्यों में, ठीक है। और विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम, गैर सरकारी संगठन एनजीओ के कामकाज को बाधित करने के लिए सरकार द्वारा विदेशी योगदान विनियम अधिनियम का इस्तेमाल किया गया था। और हालांकि सरकार का दावा है कि इस अधिनियम का इस्तेमाल विदेश गैर सरकारी संगठनों की निगरानी और जवाबदेही को बढ़ाने के लिए किया जाता है। और वैश्विक स्थिति की बात करें तो वियतनाम और नाइजीरिया को उन देशों के रूप में बताया गया है जहां धार्मिक अभिव्यक्ति पर अंकुश लगाया जा रहा था। और धार्मिक स्वतंत्रता प्रतिबंधों वाले देशों के उदाहरण के एक अन्य वर्ग में अमेरिका, सहयोगी देश सऊदी अरब, साथ ही चीन और पाकिस्तान, अफगानिस्तान शामिल हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यहाँ तो और बुरी स्थिति है। चीन मुख्य रूप से मुस्लिम उइगर और अन्य धार्मिक अल्पसंख्यक समूहों के नरसंहार और दमन को जारी रखा है उसने। और आप देखिए चाइना में तो आप देखिए जो मुस्लिम उइगर हैं इनके साथ कितना भेदभाव किया जाता है, इन्हें कितना मारा जाता है। लेकिन आप देखते हैं कि चाइना अपने मस्त है अपनी उसमें, वहाँ लोकतंत्र की बात भी नहीं होती है ना। और हमारे यहाँ क्या है कि लोकतंत्र होने की हम लोग बात करते हैं। और आप देखिए हकीकत बात है। और मेरा ऐसा मानना है देखिए कि 15 अगस्त 1947 के पहले आप देखिए बंटवारा होता है उस दिन, भारत पाकिस्तान, भारत से अलग करके पाकिस्तान बना दिया जाता है। जो मुझे लगता है कि जिन्हें पाकिस्तान से प्रेम था वो कट्टर मुस्लिम थे, वो उस दिन चले गए थे।
अब आप देखिए कि हमारे यहाँ जो भारत से प्रेम करते थे, मुस्लिम हो और किसी भी धर्म के लोग हों, वो भारत में रुक गए थे। अब आप देखिए उनमें से अगर कोई एक गलती करता है, कोई कट्टरता फैलाता है, तो मुझे लगता है कि उस व्यक्ति को उठाकर जेल में डाल देना चाहिए। और चाहे वो किसी भी धर्म का, हिंदू धर्म का हो, मुस्लिम धर्म का हो, सिख, जैन, किसी भी धर्म का व्यक्ति ऐसा हो, देश की एकता अखंडता शांति भंग कहता है, तो मुझे लगता है उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। उसी के समाज धर्म के लोगों को आगे बढ़कर उस व्यक्ति पर कार्रवाई करवाना चाहिए, तभी आप देखिए हमारे देश की जो सुंदरता है वो बनी रह सकती है। और आप देखेंगे पाकिस्तान में कई लोगों पर ईश निंदा का आरोप लगाया गया और या वर्ष 2021 में अदालतों द्वारा मौत की सजा सुनाई गई। अब आप लोग कहेंगे ईश निंदा क्या होती है, तो क्या रहता है किसी पूजा स्थल, ईश निंदा से तो सीधा सा मतलब हो रहा है कि ईश्वर की निंदा कर रहे हैं आप लोग, यानी कि कहने का मतलब है कि आप लोग जानबूझकर किसी पूजा स्थल या पूजा की चीज को नुकसान पहुंचा रहे हैं या व्यवधान डाल रहे हैं, तो यही हो जाती है ईश निंदा। और प्रगति की बात करें तो मोरक्को, तैमूर लेस्ते, ताइवान और इराक उन देशों के उदाहरण हैं जहां धार्मिक स्वतंत्रता प्रगति हुई है। कुछ देश नागरिकों के मूल अधिकारों का सम्मान नहीं करते थे और जिसमें धर्म त्याग और ईश निंदा कानून का उपयोग करना और धार्मिक अभिव्यक्ति को कम करना, जैसे कि धार्मिक पोशाक को प्रतिबंधित करना शामिल है। भारत में अगर हम लोग धार्मिक स्वतंत्रता की बात करें तो आप सभी लोगों ने संविधान का भाग तीन पढ़ा होगा, मौलिक अधिकार के बारे में पढ़ा होगा। आप सभी जानते हैं कि अगर आप लोगों के मौलिक अधिकार का कोई हनन करता है, कोई छीनता है, तो आप लोग हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की आपके अधिकारों की सुरक्षा करेगी। भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता का एक मौलिक अधिकार के रूप में उल्लिखित किया गया है। ये 25 से 28 जरूर याद रखिएगा। अनुच्छेद 15 में क्या कहा गया है? अंतःकरण की स्वतंत्रता और धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता दी गई है। लेकिन आप देखिए कि यहाँ सीधा कहा गया है कि आप लोग अपने धर्म को मानिए, उसका प्रचार प्रसार करिए, लेकिन एक बात याद रखिए, दूसरे के धर्म के मामले में अगर आप लोग हस्तक्षेप करते हैं, अगर दूसरे के धर्म को नुकसान पहुंचाते हैं, तो वहां आपके धार्मिक स्वतंत्रता पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। और आप देखेंगे अनुच्छेद 26 क्या कहता है? धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता की बात करता है कि धार्मिक से जुड़े हुए जो भी का, कार्य हैं उनके प्रबंधन, जो भी व्यवस्था करनी है उसकी बात करता है। अनुच्छेद 27 कहता है किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि हेतु करों के संदाय को लेकर स्वतंत्रता, टैक्स की बात हो रही है। अनुच्छेद 28 कहता है कुछ विशिष्ट शैक्षणिक संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के लेकर स्वतंत्रता की बात की गई है। आपने देखा है कि हमारे देश में कई धर्म अपने स्कूल भी चलाते हैं, शिक्षा भी देते हैं, तो उस पर कोई पाबंदी नहीं है। अगर आप देखिए सरकार की तरफ से अगर कोई मदद मिल रही है तो आपको बता दूं उस पर फिर नहीं है आपकी शिक्षा, वहाँ धार्मिक शिक्षा दी जाएगी। लेकिन आप अपनी जैन धर्म में, अगर इस्लाम धर्म में, मुस्लिम धर्म में कह रहा हूँ, हिंदू धर्म में कोई पाठशाला आप अपने पैसे से खोल लेते हैं, वहाँ अपनी धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं।
इसके अलावा संविधान के अनुच्छेद उनतीस तीस में अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित प्रावधान किया गया है। तो ये रही है पूरी रिपोर्ट का जो भी निष्कर्ष रहा है उसके बारे में बात की हुई है। अब आप लोगों को अपना ओपिनियन जरूर देना है और मुझे लगता है कि आप लोग स्वतंत्र हैं और पढ़े लिखे अगर होकर अगर आप लोग अच्छे से मुझे लगता है पॉइंट लिखते हैं या बताते हैं तो मुझे लगता है आपके नंबर भी आपको अच्छे मिलेंगे। और एक बात और है कि देखिए, व्हाट्सअप फेसबुक यूनिवर्सिटी से जो छात्र पढ़ते हैं वैसी बात मत करिए कि आप लोग देखिए कोई भी रिपोर्ट आ रही तो उसे एक सिरे से पूरी तरह से नकार देना कि ऐसा कुछ नहीं है। उसके दोनों पहलू देखा करिएगा और अपना निष्कर्ष, अपना ओपिनियन जरूर दिया करिएगा। यही तो दिमाग जिसके पास होता है वो करता है कि आप लोग सही सामने वाले व्यक्ति में अच्छाइयाँ भी बुराइयाँ भी हैं, उसके बाद आप लोग अपना निष्कर्ष दीजिए कि उसकी अच्छाइयाँ कहाँ हैं, बुराई क्या है, या लास्ट में क्या कह सकते हैं आप लोग उसके बारे में। चलिए, तो आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। और इस रिपोर्ट, इस तरह की रिपोर्टें आती हैं, इंडेक्स आते हैं, सूचकांक आते हैं, उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में ज़रूर पूछे जाते हैं। आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोगों को देखना है, तो आप लोग समझ सकेंगे कि क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हकीकत में आते हैं। ठीक है।